हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. So इस वीडियो में या जितनी भी वीडियोस आपको इस थंबनेल के साथ दिखें कि शॉर्ट एंड क्रिस्प, तो उन वीडियोस में आपको क्या मिलेगा, इन्फॉर्मेशन मिलेगी। क्योंकि आजकल टीचिंग एग्जाम्स जो है, स्पेशली जो स्टेट के टेट्स होते हैं, वो क्या हो गए, उन्होंने अपना स्टैंडर्ड इंक्रीज कर दिया है और उसमें काफ़ी डीप में चीज़ें लेकिन फैक्चुअल चीज़ें भी पूछी जाती हैं। सो, वही डीप में और फैक्चुअल चीज़ें आपको मिलेंगी जो डायरेक्टली आपके competitive exams के लिए, जहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, वहाँ के लिए नेसेसरी हैं। और आपको ये चीज़ें लास्ट मिनट रिविजन के लिए जो है वो बहुत हेल्पफुल रहेंगी। स्क्रीनशॉट्स जो है वो आप ले सकते हैं इजीली, क्योंकि क्रिस्प इंफॉर्मेशन है, आपके नोट्स जो है वो एक जगह पे रेडी हो जाएंगे अगर आप सिर्फ स्क्रीनशॉट्स भी कलेक्ट कर लेंगे तो। सो, आज हम intelligence test के बारे में बात करेंगे, ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं होगी, आपको जिस्ट जो है वो समझ आ जाएगा। So this is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जो आप InculcateLearning को कर सकते हैं। intelligence test यानी इंटेलिजेंस को टेस्ट करने के लिए जितने भी टेस्ट ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, सो इंडिविजुअल टेस्ट होते हैं, ग्रुप टेस्ट होते हैं। इंडिविजुअल टेस्ट क्या होंगे, जो एक टाइम पे एक व्यक्ति को जो है वो टेस्ट करेंगे, उसकी इंटेलिजेंस को टेस्ट करेंगे। Only one individual is tested at a time. Obviously group test है तो एक से ज्यादा इंडिविजुअल को टेस्ट करेंगे एक टाइम पे। इंडिविजुअल टेस्ट में क्या होगा, वो कॉस्टली होंगे किसकी टर्म्स में, टाइम, मनी और लेबर की टर्म्स में, क्योंकि एक इंसान अलग-अलग के ऊपर हम टेस्ट कर रहे हैं तो ऑब्वियसली वो कॉस्ट जो है वो बढ़ जाएगी, आपको टाइम ज्यादा लगेगा, आपको पैसा ज्यादा लगाना पड़ेगा और आपकी लेबर इंटेंसिव वर्क हो जाएगा, क्योंकि आपको उतने ही जो है ट्रेंड ऑफिशियल्स या ट्रेंड प्रोफेशनल्स जो है वो चाहिए होंगे। ग्रुप टेस्ट जो है वो एक साथ बहुत सारे लोगों को बिठा के एक साथ आप उनकी इंटेलिजेंट टेस्ट कर सकते हैं। सो आपका टाइम बचेगा, पैसा बचेगा और लेबर सेविंग वर्क जो है ये होगा। intelligence test जो है वो children as well as adults के ऊपर काम करते हैं। ग्रुप टेस्ट जो है वो नौ या दस साल के जो बच्चे हैं उनकी एज से नीचे के बच्चों के ऊपर ग्रुप टेस्ट नहीं लगाया जाता, क्योंकि उनके ऊपर आपको इंडिविजुअली ही जो है उनकी intelligence test करनी पड़ेगी। इंडिविजुअल टेस्ट दोनों के लिए ही यूजफुल होते हैं कि आप बच्चों के ऊपर भी कर सकते हैं और अडल्ट्स के ऊपर भी। इंडिविजुअल टेस्ट जो है वो इतने ऑब्जेक्टिव या फिर इतने स्टैंडर्डाइज्ड नहीं होते जितने कि ग्रुप टेस्ट होते हैं। ग्रुप टेस्ट जो है वो कंपैरेटिवली ज्यादा ऑब्जेक्टिव होंगे और स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट होंगे। जब आप टेस्ट पढ़ते हैं तो जब एक हाइपोथेसिस के बाद टेस्ट बनता है तो उस टेस्ट को स्टैंडर्डाइज किया जाता है, तो ये स्टैंडर्डाइज होंगे ग्रुप टेस्ट जो है। इंडिविजुअल टेस्ट में आप वन टू वन किसी से बात कर रहे हैं तो क्लोज कॉन्टेक्ट होगा किसका, एग्जामिनर का उस सब्जेक्ट से। सब्जेक्ट किसको बोल रहे हैं, जिसकी इंटेलिजेंस चेक हो रही है। सो, उसके साथ क्योंकि आप इंडिविजुअली क्या कर रहे हैं, आप उसके उसके बारे में सारी बातें जानना चाहेंगे, उसकी पर्सनल से लेके सारी चीजें आपको पता होंगी एज एन एग्जामिनर। सो वो एग्जामिनर क्लोज कॉन्टेक्ट में होना जरूरी है या क्लोज कॉन्टेक्ट में होगा, ये हम बोल सकते हैं, ताकि जो सब्जेक्ट है या जिसकी intelligence test हो रही है वो कंफर्टेबल जो है उसके साथ हो सके।
ग्रुप टेस्ट की जब हम बात करें तो एग्जामिनर जो है वो इतने क्लोज कॉन्टेक्ट में नहीं होता। अब आते हैं इंडिविजुअल टेस्ट। इंडिविजुअल में भी दो होंगे, वर्बल टेस्ट और परफॉर्मेंस टेस्ट। परफॉर्मेंस टेस्ट को नॉन वर्बल टेस्ट भी बोलते हैं। इंडिविजुअल टेस्ट में जब हम वर्बल टेस्ट की बात करते हैं, यानी कि आप बोल के कोई चीज बता रहे हैं या जिसमें क्या हो रहा है, शब्दों का इस्तेमाल हो रहा है। परफॉर्मेंस टेस्ट में क्या होगा कि मान लीजिए आपको कुछ चीज लिखी हुई है उसको पोर्ट्रे करने को दे दिया, या कुछ पोर्ट्रेट है उसको आपको क्या कर दिया कि आप उससे रिलेटेड आपको क्या क्या चीजें सूझ रही हैं। सो इसमें नॉन वर्बल चीजें यूज होंगी और इसमें क्या होगा, वर्बल कम्युनिकेशन का इस्तेमाल होगा। इंडिविजुअली होंगे वो हम बात कर चुके हैं। तो वर्बल टेस्ट में ये टेस्ट के जो नाम है आपको वर्बल नॉन परफॉर्मेंस, कि कौन सा टेस्ट वर्बल टेस्ट है, कौन सा टेस्ट परफॉर्मेंस टेस्ट या नॉन वर्बल टेस्ट है, वो आपको याद रखना पड़ेगा। डायरेक्ट आ जाता है कि इनमें से कौन कौन से टेस्ट जो है वो वर्बल नहीं है या इंडिविजुअल वर्बल नहीं है, ठीक है। सो बिने साइमन का टेस्ट है, गोडार्ड टेस्ट है, स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट है। पॉइंट ये है कि आपको नाम, आप ये जो सन है इनका ईयर जो है उसको भले ही याद ना करें, लेकिन आपको ये याद रखना पड़ेगा कि कौन सा टेस्ट इंडिविजुअल वर्बल टेस्ट है और कौन सा इंडिविजुअल परफॉर्मेंस टेस्ट है। ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो मैंने आपको एक जगह पे प्रोवाइड कर दी है। ऐसे ही ग्रुप टेस्ट होंगे, वो भी नॉन वर्बल और वर्बल दो तरीके के होंगे। ग्रुप टेस्ट में जो नॉन वर्बल टेस्ट हैं या फिर ये ग्रुप टेस्ट के क्वेश्चंस जो हैं वो काफी देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आपको याद रखना है कि आर्मी बीटा टेस्ट जो है वो नॉन वर्बल टेस्ट में आएगा और आर्मी अल्फा टेस्ट जो है वो वर्बल में आएगा। एक और चीज जो आपको ध्यान रखनी है, आर्मी अल्फा टेस्ट जो है वो वर्ल्ड वॉर वन के दौरान बनाया गया था 1917 में, और जो आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन टेस्ट है ये वर्ल्ड वॉर टू के दौरान जो है वो बनाया गया था, ये ध्यान रखिएगा। Terman group test of mental ability, general test, intelligent test by S M Mohsin. So ये वर्बल टेस्ट है, group verbal. So direct questions किस तरीके के आते हैं, जैसे कि HTET 2019 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, out of following which is not the type of group non verbal intelligent test, क्योंकि अभी तक उसने डीप में भी नहीं गए हैं जो क्वेश्चन पूछने वाले हैं या जो क्वेश्चन अभी आए हुए हैं एग्जाम्स में, कि आपसे intelligence test के भी डीप में जाएं कि इस टेस्ट में क्या होता था या किस तरीके का होता है। लेकिन आपको इतना जरूर याद रखना पड़ेगा कि कौन से जो है ग्रुप नॉन वर्बल है, ग्रुप वर्बल है, इंटेलिजेंट वर्बल या इंटेलिजेंट सॉरी ये इंडिविजुअल वर्बल और इंडिविजुअल नॉन वर्बल है। सो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसका आंसर जो है वो आर्मी अल्फा टेस्ट है, क्योंकि ये वर्बल ग्रुप वर्बल टेस्ट है। सो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। So this was all about today. Thank you so much for watching.